वेल्कम टू ब्लूमिंग रोज अकेडमी, हेलो स्टुडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास फॉस्ट का मैं, जिसमें हमने आपको चैप्टर थर्ड होमउप दिया था, I hope आपने अपना होमउप कम्प्लीट कर लिया होगा, आज हमारा लेक्चर फॉर्थ है, जिसमें हम चै इजामपल भी बताया है, 19 is in between 18 and 20, 18 and 20 का between नमबर हमारा 19 है, आप यहां देख सकते हैं, और ऐसे ही हमें solve करने के लिए भी कुछ दिया है, तो चलिए अब हम इसको solve करते ही, fill in the blanks with numbers in between, अब हमें यहां पे between नमबर लिखना है 23 and 25 का, तो हमारा यहां पे हो जाएगा 24, और ऐसे ही कुछ question हमने आपको copy में भी note करना है और फिर उसका between नमबर लिखना है, तो copy में भी solve करके हम आपको दिखा देते हैं, 28 और 30 का between नमबर हमारा 29 हो जाएगा, ऐसे ही आपको भी अपनी copy में लिखना है और between नमबर राइट करना है, अब यहां पे देख सकते हैं, fill in the blank 31 is in between 30 and 32, यहां पे between नमबर 30 and 32 का 31 है, तो ऐसे ही आप second के हमाते हैं, is in between 17 and 19, 17 and 19 का between नमबर हमें लिखना है, तो हमारा यहां पे 18 हो जाएगा, 17 and 19 का between नमबर 18 होगा, अब नीचे आते हैं, the number before 20 is 19, यहां पे भी आपको एक बाक्स दिख रहा होगा, जिसमें 20 का before नमबर आपको 19 है, और the number after 20 is 21, और 20 का after number 21 है, ऐसे ही चलते हैं, अपने next question को solve करने, fill in the blanks with numbers before and after, आपको यहां पे 26 का before and after नमबर लिखना है, तो 26 का before नमबर हो जाएगा हमारा 25 and 26 का after नमबर हो जाएगा हमारा 27, तो आप यहां पे भी दिख सकते हैं, मैंने यहां पे before और after नमबर को अलग-अलग लिख दिया है, आपको इसमें सिफ before नमबर लिखना है, तो 89 का before हो जाएगा, 80 A, आप देख सकते हैं, तो यहां पे मैंने सिफ आपको before नमबर लिखने के लिए यहां पे दिया है, और turn करना है, यहां पे आप third question पे देख सकते हैं, fill in the blanks with after number, और यहां पे आपको सारे का after number लिखना है, तो 97 का after हो जाएगा हमारा 98, ऐसी ही आपको अपनी copy में लिखना है, और sort करना है, अब यहां पे last आप देख सकते हैं, fill in the blanks, the number before 31 is, 31 का before number यहां पे आपको 30 दिखाया है, तो second हो जाएगा, the number before 50 is, तो 50 का before number हमारा 49 होगा, the number after 41 is, यहां पे 41 का after number पूछा है, तो यहां पे 42 हो गया है, तो the number after 19 is, तो यहां पे after number 19 का 20 हो जाएगा, अब यहां आपका homework है, आपको book work सारा solve करना है, copy work जो हमने दिया है आपको, इसका pick भी आपको whatsapp group में मिल जाएगा, आप अपने copy में ऐसे ही note करेंगे, और फिर से उसको solve करेंगे, और इसका pick आप whatsapp group में solve करके send भी करेंगे, thank you.